आज हम बनाएँगे bachi hui puri ki burfi. जी हाँ, आपने सही सुना, इसे मैंने bachi hui puriuse बनाया है। तो आइए देखते हैं ये bachi hui puri ki burfi कैसे बनाना है। नमस्ते दोस्तों, Ranjanakitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपको bachi hui puri ki burfi बता रही हूँ। इसके लिए मैंने ये रात की छः से सात bachi hui puriyan ले ली हैं। इसको छोटे टुकड़ों में तोड़कर एक मिक्सिंग जार में डाल देंगे और उसको पीस लेंगे। हम सबके घरों में तो पूरियाँ बच जाती हैं, फिर हमें समझ में नहीं आता हम इसका क्या यूज़ करें, तो इसीलिए मैं आपके लिए ये bachi hui puri ki recipe लेकर आई हूँ। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और आप किसी को बताएँगे नहीं तो किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आपने इसे bachi hui puriuse बनाया है। यहाँ पर मैंने गैस जलाकर कढ़ाई रख ली, इसमें दो बड़े चम्मच के करीब घी डाल दिया है। घी के गर्म होते ही हमने जो पूरियों को पीस के रखा है उसको डाल देंगे और इसको लो मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए थोड़ा सा कलर चेंज होने तक भून लेंगे। इसको चलाते रहना है। तो ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है, ये भुन गया है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसको ठंडा होने देंगे। ये मैंने प्लेट में निकाल लिया, इसे ठंडा कर कर फिर से मिक्सिंग जार में डाल के पीस लेंगे। यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ली है, इसमें आधा गिलास दूध डाल देंगे। यहाँ पर मैंने कच्चा दूध नहीं लिया है, दूध को गर्म करके रूम टेम्परेचर पे कर लिया था। आधा कटोरी चीनी डाल देंगे। अब चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। जब चीनी हमारी घुल जाए तब हम इसमें बाकी की चीज़ें डालेंगे। तो ये चीनी हमारी घुल गई है इसमें। अब हम इसमें आधा कटोरी मिल्क पाउडर डाल देंगे और इसको चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे मिल्क पाउडर की गुठलियाँ इसमें ना बने। अब हम इसे पकने देंगे। फ्लेम को यहाँ पे मीडियम ही रखना है। ये इसमें उबाल आने लग गया है और हमारा दूध गाढ़ा होने लग गया है। इसको थोड़ा सा और गाढ़ा होने तक पकाएंगे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ में ही दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए।
तो ये दूध हमारा गाढ़ा हो गया है। अब हम इसमें चार से पाँच इलायची को कूट कर डाल देंगे। इलायची को डालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है बर्फ़ी में। आप चाहें तो इलायची पाउडर भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर इलायची को कूट कर डाला है। अब हम इसमें जो पूरियों का फाइन पाउडर बना के रखा है उसको डाल देंगे। इसको चलाते हुए मिक्स करेंगे। इसे थोड़ा सा गाढ़ा होने तक पकाएंगे। फ्लेम को आपको लो मीडियम रखना है। ये देखिए हमारा मिक्सचर थोड़ा गाढ़ा होने लग गया है। ये बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब हम बर्फ़ी जमाने के प्रोसीजर में चलते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक प्लेट को पहले से ही घी से ग्रीस करके ले लिया है। अब हम इसमें बर्फ़ी जमने के लिए मिक्सचर डाल देंगे। ऊपर से स्मूथ करने के लिए इसे हम हाथ में पानी या घी लगाकर स्मूथ कर लेंगे। इस तरह से ये हमारी ऊपर की सरफेस स्मूथ हो गई है। अब हम इसमें इसके ऊपर बारीक कटा हुआ बादाम या पिस्ता डाल देंगे। मैं यहाँ पे बारीक कटे हुए बादाम डाल रही हूँ। इससे बर्फ़ी देखने में बहुत ही अच्छी लगती है और बर्फ़ी में एक क्रंची टेस्ट आता है। अब इसे आधा घंटा ठंडा करने के बाद हम इसमें पहले ही निशान लगा लेंगे, क्योंकि ठंडा होने के बाद हम इसमें निशान लगाएंगे तो हमारी बर्फ़ी टूट जाएगी। तो ये देखिए, ये मैंने इसमें निशान लगा के रख लिया है। अब हम इसे फ्रिज में एक घंटे के लिए रख देंगे, उसके बाद हम इसे निकालेंगे। तो ये मैंने निकाल लिया है। अब देखिए हमारी बर्फ़ी बहुत ही अच्छे से जम गई है। तो आप भी इस तरह से बची हुई पूरियों की ये मज़ेदार बर्फ़ी ज़रूर बनाकर खाइए, आप सबको बहुत पसंद आएगी। अब मैं इसकी प्लेटिंग करके दिखा देती हूँ। तो ये देखिए हमारी कितनी अच्छी बर्फ़ी बनी है। आप भी इसे बनाइए और खाइए और अपनी फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करिए। आप सबको ये रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी और हमारी पूरियों का यूज़ भी हो पाएगा। Thank you so much.